नमस्कार दोस्तों, इस प्रकार के जो Water cooled condenser होते हैं उसमें एक ही प्रॉब्लम हमेशा देखने को मिलता है कि उसका जो पानी वाला नोज़ल है ये हमेशा ही जाम होते रहते हैं, चौक होते रहते हैं, जिसके कारण से इसके अंदर जो हाई टेम्परेचर वेपर रूप में जो गैस होता है वो अच्छी तरह ठंडा नहीं हो पाता और जो गैस का कंडेंसेशन का जो प्रक्रिया होता है ये कम हो जाता है, पूरी तरह लिक्विड बन नहीं पाता और प्रेशर हाई रहने लगता है। जाम होने के मुख्य कारण जो होते हैं दोस्तों वो शैवाल होता है, जिसे हरियाई भी बोलते हैं। तो शैवाल के कारण ऊपर का जो नोज़ल है ये जाम होने लगता है और उसे बार बार साफ़ करना पड़ता है, होल को खोलना पड़ता है। तो दोस्तों मैं इसके लिए एक ऐसा उपाय लाया हूँ जो नोज़ल का जो होल है वो कभी भी साफ़ नहीं करना पड़ेगा, साल में एक बार या वो भी नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल ही हमेशा ही खुला रहेगा। तो मैंने एक कंडेंसर में इसे आजमाया था तो इसका रिजल्ट 100% आया और मैं ये देखकर बिल्कुल ही हैरान रह गया कि शुरू से अभी तक अभी एक बार भी साफ़ नहीं हुआ है और एक भी होल उसमें का बंद नहीं है। दोस्तों नोज़ल का जो होल होता है वो शैवाल के चलते बंद होता है। तो शैवाल का जो प्लैंकटन है वो पानी के ज़रिए बढ़ता रहता है और धीरे धीरे पूरे होल को कवर कर लेता है। तो दोस्तों शैवाल को ग्रो होने के लिए मेन चीज़ क्या चाहिए? पानी, ऑक्सीजन और धूप। ये तीन चीज़ें जो हरियाई होता है उसे बढ़ने के लिए चाहिए। अगर तीनों में से कोई एक चीज़ हम रोक देते हैं तो उसका जो ग्रो है वो रुक जाता है। तो हम कंडेंसर में जो पानी इस्तेमाल होता है उसे तो हम रोक नहीं सकते और न ही ऑक्सीजन हवा को रोक सकते हैं और न ही धूप को रोक सकते हैं। धूप रोक भी दें तो लाइट से वो बढ़ता रहेगा। तो दोस्तों मैं इसके बारे में काफ़ी विचार किया, सोचा और एक उपाय इसका निकाला और वो भी 100% कारगर। और मैंने इसे एक कंडेंसर में इस्तेमाल किया और पूरे सीज़न जाने को है, लेकिन अभी तक उसे साफ़ नहीं करना पड़ा है और एक भी होल उसका बंद नहीं हुआ है। मैं उसे दिखाऊंगा आपको दोस्तों। तो मैं क्या उपाय किया हूं दोस्तों कि अभी तक उसे साफ़ करना नहीं पड़ा है, एक भी होल अभी तक बंद नहीं है। मैं इसके बारे में भी बताऊंगा और आप भी इसे जब भी आप नया कंडेंसर बनवाते हैं उसमें ये उपाय कर देंगे तो साल में एक बार या वो भी नहीं साफ़ करना पड़ेगा। दोस्तों मैं इसके लिए दोस्तों कंडेंसर का जो पानी होता है उसे मैं ट्रीटमेंट नहीं किया हूँ। ये नॉर्मल ही पानी है, ट्यूबवेल से जो पानी आता है वही पानी है, वही चलता है, लेकिन फिर भी एक भी होल जो नोज़ल है वो बंद नहीं है। तो चलिए दोस्तों इसके लिए मैं कंडेंसर पर आपको लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कि मैंने क्या उपाय किया है और ये कैसे 100% कारगर है। तो चलिए दोस्तों हम कंडेंसर पर चलते हैं।
तो दोस्तों हम ऊपर आ चुके हैं। तो यह है वो कंडेंसर जिसमें मैंने वो चीज़ अप्लाई किया था और इसका रिजल्ट बेहद ही सक्सेसफुल रहा है। तो देख सकते हैं कि एक भी होल आपको बंद नहीं दिखाई दे रहा होगा। देख सकते हैं सारे होल खुले हुए हैं। आपको दूर दूर तक दिखाता हूँ, एक भी होल इसमें आपको बंद हुआ नहीं दिख रहा होगा। यहाँ मैं नज़दीक से दिखाता हूँ, देख सकते हैं सभी होल खुले हुए हैं और ये बिल्कुल ही साफ सुथरा है, सवाल भी कम है। और ये लगभग प्लांट को चलते हुए 6 महीने हो गया, अभी एक बार भी इसे साफ करने की आवश्यकता नहीं पड़ी है। तो बहुत ही सक्सेसफुल रहा है ये अप्लाई करने के बाद। यहाँ देख सकते हैं और बिल्कुल ही क्लीन है। अगर आप जब भी नए कंडेंसर बनवाते हैं उसमें ये चीज़ अप्लाई कर देंगे तो पूरे साल में एक बार भी इसे साफ़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अपनी मर्जी से एक बार साफ़ कर सकते हैं बीच में, लेकिन पूरे सीजन भर ये चलेगा, एक भी होल बंद नहीं होगा। आपको लग रहा होगा कि ये अभी साफ़ किया हुआ है, लेकिन नहीं दोस्तों, ये 6 महीने हो गए साफ़ किए हुए और एक भी होल इसमें बंद नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने क्या चीज़ इसमें किया है जिससे इसमें एक भी होल नहीं बंद हुआ है। देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो है पानी का हेडर है जो पंप से आ रहा है और नीचे पाइप देकर, निपल देकर, यहाँ पर टी देकर और दोनों जो पाइप का नज़ल है ये जोड़ा हुआ है, ठीक है। तो सभी में इसी तरह है। तो मैंने दोस्तों इसमें ये उपाय किया है, यहाँ देख सकते हैं कि ये जो पाइप आ रहा है और यहाँ पर टी लगा है, तो यहाँ पर एक मैंने होल कर दिया है, आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ ये होल है, ठीक है। यहाँ पर होल मैंने कर दिया है और ये होल लगभग 8 mm का है, लगभग 2 सूत। तो 8 mm का यहाँ पर होल मैंने किया है। और इसी तरह सभी पाइपों में जो जहाँ पर ये टी लगा है वहाँ पर देख सकते हैं कि ये होल मैंने किया है। यहाँ भी दिखाता हूँ तो सभी जो टी लगा है, टी के साइड में इस तरह टी के साइड में मैंने होल कर दिया है। तो मैं काफ़ी सोचा और ये उपाय मैंने किया, सभी पाइपों में मैंने होल किया है। अब बताता हूँ दोस्तों कि इसमें होल करने का मेन कारण क्या है, मेन रीज़न क्या है। दोस्तों रीज़न ये है कि जब ये प्लांट चलता रहता है तो ये पानी इधर से होल से निकलता रहता है और जब भी ये प्लांट बंद हो जाता है तो इसका पानी तुरंत खाली हो जाता है, यानी इस पाइप का पानी तुरंत खाली हो जाता है और यहाँ तक पानी नहीं रहता। जब यहाँ होल तक पानी नहीं रहेगा तो जो शैवाल का प्लांटन है वो बढ़ेगा नहीं, ग्रो नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ से पानी नीचे चला जाता है और यहाँ धूप लगने के कारण जो शैवाल होता है इसको कवर नहीं कर पाता और सूख जाता है। इसलिए डेली ये सूखता है और डेली धूप लगता है, इसलिए इसमें शैवाल पनप नहीं पाता। ठीक है, तो मेन रीजन दोस्तों यही है कि इस पाइप को जल्दी से खाली कर देना। जब भी प्लांट बंद होता है तो उसे जल्दी से खाली कर देना ही मेन रीजन है। ठीक है दोस्तों, और इसी कारण से ये होल बंद नहीं हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मेन रीजन दोस्तों यही है। ठीक है दोस्तों, मैं चाहता तो होल इस पाइप के साइड में भी कर सकता था, कहीं भी, यहाँ से वहाँ तक कहीं भी, लेकिन मैंने यहाँ किया है। अगर मैं और कहीं करूँगा पाइप में तो ये होल बंद हो जाएगा, लेकिन यहाँ से जो पानी आ रहा है बहुत तेजी में आता है और यहाँ का होल नहीं बंद होता है। अभी तक 6 महीने हो गया लेकिन ये होल बंद नहीं हुआ है। यहाँ करने से बढ़िया काम कर रहा है, तो सभी में मैंने यहाँ होल कर दिया है। ठीक है, और जो इधर से लास्ट पाइप है, लास्ट पाइप में दो जो पाइप है, दोनों पाइप को अंदर की तरफ होल किया है और उसी तरह वह उधर का लास्ट पाइप है वो अंदर की तरफ किया है, ताकि पानी बाहर को ना जाए। जब ये पानी खाली होगा तो ये प्रेशर से बाहर ना जाए, इसलिए मैं दोनों साइड का पाइप अंदर की तरफ होल किया हूँ। बाकी आप अंदर का जो पाइप है सभी वो किधर भी होल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन साइड का जो दो पाइप है उसमें अंदर की तरफ होल करना होगा। तो मैंने ये किया है दोस्तों, और रिजल्ट ये आपके सामने है दोस्तों कि इसमें एक भी होल अभी तक बंद नहीं हुआ है और जब से ये अप्लाई मैंने किया है तो एक बार भी साफ नहीं करना पड़ा है। तो इस तरह दोस्तों बार बार होल बंद होने की परेशानी से बचा जा सकता है। दोस्तों जो प्लांट दिन में 2-4 घंटे के लिए बंद होता है तो वहाँ पर ये अच्छा काम करेगा, क्योंकि यहाँ सूखने का मौका मिलेगा धूप लगने से। लेकिन जो प्लांट सालों भर तक लगातार चलता है वहाँ पर मैं कुछ नहीं बता सकता कि ये काम करेगा कि नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर 2-4 घंटे के लिए प्लांट बंद होता है दिन में, तो इसलिए यहाँ पर ये कारगर साबित हुआ है। ठीक है, अगर आपका प्लांट सालों भर चलता है, लगातार चलता है, तो वहाँ पर मैं कुछ नहीं बता सकता क्योंकि वहाँ काम करेगा कि नहीं करेगा। आशा करता हूँ दोस्तों कि इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ न कुछ जानकारी मिली होगी और आप ये अपने कंडेंसर में भी अप्लाई करेंगे। ठीक है, काफ़ी इससे समय की बचत होगी, मेहनत कम करना पड़ेगा, तो इसे काफ़ी टाइम की बचत होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।